प्रथम लागू दो चरण को, धनिये न छुड़ायो खिन। लाख तली लालेड़ियाँ मेरे जीव के यही जीवन, इन पाँव तले पड़ी रहूँ। धनी नजर खोलो बातून, पलना वालू निरखु नेत्रे, मेरे जीव के यही जीवन, मेरे जीव के ही जीवन। प्रणाम सुंदर साथ जी। आज सागर ग्रंथ प्रकरण तीन की कुछ चौपाइयां लिया जाएगा और राज्य आप सबका आवाहन कर रहे हैं। पहले तो हम आवाहन करते हैं आओ जी वाला मारे घेर, लेकिन ये वाणी देकर जो चितवन की वाणी है वो आवाहन कर रहे हैं कि आओ मेरे प्यारे सुंदर साथ, मेरे दिल में झांको। तो ये शब्द सागर के उनके दिल में झांकने का, और सब लोग चितवन की मुद्रा में रहना, चितवन की अवस्था में रहना और अपनी सुरता मूल मिलावे में लगाए रखना और फिर राज्य की वाणी का रस उनके दिल से बहते हुए लहरों के द्वारा पीना, ये हम सबका आज का इस वाणी का भाव है। लहरी सुख सागर की लेसी रूहें अरस, या के स्वरूप या को देख सी, जो है अरस परस, जो है अरस परस। ए जो स्वरूप सुपन के, धामधनी अक्षरातीत श्री इंद्रावती जी के दिल में विराजमान होए के उसको धाम बनाते हैं और अपने दिल के अंदर आठ सागर और एक एक सागर में अनंत सागर, उसका रस रूहों को पिलाते हैं स्वयं। श्री गुम्मट जी की तरेटी में झूले पे विराजमान मिहिर राज ठाकुर का तन, राजा मरु का जीव और धाम से आवेश स्वरूप श्री इंद्रावती और उनके अंदर विराजमान साक्षात अक्षरातीत का आवेश स्वरूप। और उनके दिल से निकलता हुआ हुक्म का वो वृक्ष चौदह फव्वारों के रूप में श्री गुम्मट जी का जहां सिंहासन है बारह थंभों वाला, वहां से वो फव्वारे बहते हैं। वो चौदह फव्वारे क्या हैं? रास, प्रकाश, खटऋतु, कलश, सनंद, किरंतन, खुलासा, खिलवत, परिक्रमा, सागर, सिंगार, सिंधी, मार्फत सागर और कयामतनामा। और जो सुंदर साथ अपने दिल का समर्पण करके धनी को अपने दिल में बसाकर वहां पर मत्था टेकता है साष्टांग, तो धनी अपने नूर की बारिश उन चौदह फव्वारों के द्वारा करते हैं और हम उस अमीरस को, उस अमृत को पीकर सदैव के लिए आनंद में विचरण करते हैं। अब लहरी सुख सागर की, ये जो सुख का सागर है वो धामधनी का दिल है, राज्य का दिल है, जो नूर भी है, इश्क भी है, वहदत भी है, खिलवत भी है, मार्फत भी है। उस दिल से जो सुख की लहरें निकलती हैं, ये लहरें ब्रह्म सृष्टियों का स्वरूप भी है और उन लहरों के अंदर अनंत रस और अनंत रंग है। और वो खासल खास ब्रह्म सृष्टियों के लिए है। लहरी सुख सागर की लेसी रूहें अर्स, याके स्वरूप याको देखसी जो है अरस परस। अरस परस मतलब एक संग हो जाना। जैसे दूध के अंदर पानी का अंश होता है, लेकिन जब आप देखते हैं तो वो दूध ही नजर आता है, उसमें पानी नजर नहीं आता। पानी इस तरह से उसके अंदर घुला मिला होता है। वैसे ही रूहें राज्य के दिल से, राज्य के तन से ऐसे घुली मिली हैं कि मूल में कोई अंतर नहीं दिखता राज्य और ब्रह्म सृष्टियों में। याके स्वरूप ऐसी रूहें जो परातम हैं, जो इस घड़ी मूल मिलावे में श्री कंचन रंग के सिंहासन के चारों तरफ बारह हजार ब्रह्म सृष्टियां, नूरी चंद्रवा नूर की लरे, चौसठ थम, थंभों के बीच में नूर की दीवाल, उसके नीचे नूर का कठेड़ा, नूर का झालर, नूर ही नूर चारों तरफ से बरस रहा है। ऐसी ब्रह्म सृष्टियां या के स्वरूप या को देखसी, अपनी आत्माओं के द्वारा इस ब्रह्मांड में होने वाली लीलाओं को देख रही है वहां बैठकर। जो हैं अरस परस, आत्म और परात्म अरस परस। इस स्वाद आत्म तो आ वहीं, जो पलक न दीजे भंग, अरस परस एक हो वहीं, पर आत्म आत्म संग। सुंदर साथ जरा ध्यान से विचारते हुए इस चौपाई को मेरे साथ एक बार दोहराइए पूरी आवाज में, जो गूंजे और धाम तक पहुंचे। ए स्वाद आत्म तो ले वहीं, जो पलक न दीजे भंग, अरस परस एक हो वहीं, पर आत्म आत्म संग। यही अवस्था है जो है अरस परस, आत्म और परात्म। हम ब्रह्म सृष्टियां यहां बैठी हैं, और उनका दिल जब उस दिल से मिल जाता है और उस दिल में विराजमान राज्य का दिल के अंदर विराजमान अनंत सागरों का रस सीधा आत्माओं के दिल में यहां पहुंचने लगता है। एजो स्वरूप सुपन के असल नजर बीच इन, वो देखें हमको ख्वाब में, वो असल हमारे तन। सुंदर साथ प्यार से ध्यान देकर सावचेत होकर इसको सुनिए और फिर हम सब स्वतः ही चितवन की अवस्था में पहुंच जाएंगे। एजो स्वरूप सुपन के, देखो सुंदर साथ, हम कहते तो हैं कि परमधाम में फरामोशी है, लेकिन परमधाम में एक नींद है। फरामोशी तो यहां सिंगार ग्रंथ पढ़िए प्रकरण चार, आत्म का फरामोशी से जागे का प्रकरण। आत्म को फरामोशी है, उसको इस फरामोशी से निकलना है। फरामोशी कहते हैं भूल जाने की अवस्था को। जैसे यहां कहते हैं ना, अरे भाई आप तो बड़े एहसान फरामोश हैं, मैंने आपको राज्य की कृपा से इतनी वाणी सुनाई और आपका ध्यान कहीं और, आप तो एहसान फरामोश हैं। यानी कि एहसान को भूलने वाला, तो यानी फरामोश। तो आत्म यहां सब कुछ भूल चुकी है कि वो कौन है, उसका मूल क्या है, कहां से आई है और उसे जाना कहां है। और उसके धाम धनी, उसके प्राण प्रीतम, प्राण वल्लभ, प्राण जीवन, Prannath इस ब्रह्मांड में हैं कहां, भूल चुकी है। तो एजो स्वरूप सुपन के असल नजर बीच इन। अब ये परमधाम में ध्यान ले जाइए। हकें किया हुक्म वतन में, बोलो हमारे साथ बोलो, तुम लोग सो रहे हो। हकें किया हुक्म वतन में, सो उपजत अंग असल, जैसा देखत सुपन में एजो बरतत इत नकल। ये नकल की दुनिया है, प्रतिबिंबित दुनिया है। यहां हम जो कुछ भी कर रहे हैं राज्य अपने हुक्म से परातम के दिल में डालते हैं। अगर परातम के दिल में राज्य ने डाल दिया कि ये वाली मेरी ब्रह्म सृष्टि उठ खड़ी हो, तो वो पागल हो जाएगी धनी को पाने के लिए, और पा के गल जाएगी, इसलिए वो पागल हो जाएगी। सुंदर साथ ध्यान दीजिएगा, राज्य ने हमारे दिल में ये उपजाया। जो बात करनी है हकें, हके माने राज्य, जो भी बात उन्हें करना होता है तो होता क्या क्या है। जो बात करनी है हकें, पहले लेवे माहे दिल, पीछे सब में पसरे जो वाहे दत्त में असल। जो परम धाम के अंदर हमारे मूल तन हैं, उनके अंदर तब आता है जब राज्य अपने दिल में बात ले लेते हैं। आपने वाणी में पढ़ा होगा कि रूहों के दिल में जो भाव आता है वो पहले ही से बन जाता है। जैसे मैं एक उदाहरण देना चाहूंगा कि रूहों के दिल में आया कि आज मैं नीले रंग का आम खाऊं, और उसने नजर उठाई तो वृक्ष के अंदर नीले ही नीले आम। ये होता कैसे है? जो बात करनी है हकें, पहले लेवे माहे दिल, पीछे सब में पसरे जो वाहे दत्त में असल। तो राज्य ने पहले दिल में लिया कि आज मैं अपनी प्यारी रूहों को नीले रंग का आम खिलाऊं, तो उनके दिल में आया, तो रूहों के दिल में तब आया, और रूहों ने नजर उठाई तो नीला आम पहले ही, क्योंकि राज्य के दिल में वो पहले ही आ गया। और वो नीला आम क्या है? वो नीला आम क्या है? अरे राज्य है। परम धाम में कोई ऐसी चीज नहीं जो राज्य ना हो। जिमी जात भी रूह की, रूह जात आसमान, जल तेज वायु सब रूह को, रूह जात अर्श सुबान। पशु पंखी या दरखत रूह जिनस हैं सब, हक अर्श वाहे दत्त में दूजा मिले न कछुए कब।
या पहाड़ या तिनका, सब चीज विद आतम, सब देत देखाई जाहिर, जो देखिए माहे चसम। जो कछु चीज अर्श में, सो सब वाहेदत के माहे, जरा एक बिना वाहेदत सो तो कछुए ना है। वहदत माने एक दिली, एक दिली माने राज्य का दिल, और राज्य का ही दिल विध विध के आकार धारण करके परम धाम में शोभामान है। आपको मालूम है पोखराज पहाड़ क्या है? जोर से बोलो। राज्य है। पोखराज पहाड़ राज्य का ही एक रूप है जो अनंत शोभा के साथ विराजमान है। माणिक पहाड़ क्या है? राज्य है। केल का पुल, भट्ट का पुल, जमुना जी, अनंत बाग बगीचे, आठ सागर आठ जिमी, सारे फिरावे, रंग महल, मूल मिलावा। मूल मिलावे के एक एक थंब किसका स्वरूप है? राज्य का। नूर की दीवाल राज्य की। ये बातें हमको परम धाम में नहीं पता थी, इसलिए राज्य ने दिखाने के लिए ये बात या वहां पर लिया। जो बात करनी है अके पहले लेवे माहे दिल, पीछे सब में पसरे, जो वाहे दत्त में असल, हके किया हुक्म में, हके किया हुक्म वतन में, सो उपजत अंग असल। एक अर्श की पातशाही और वाहेदत का इश्क, सो देख लावने रूहों को पहले दिल में लिया हक। अर्श की पातशाही समझते हो सुंदर साथ? बोलो मेरे प्यारे सुंदर साथ, अर्श की पातशाही है क्या? नहीं बोलोगे, मुझसे नाराज हो? अगर नाराज नहीं हो तो बोलो, बोलो ना मेरे प्यारे सुंदर साथ, अर्श की पातशाही क्या है? कोई नहीं बोलेगा, गुस्सा हो। अर्श की पातशाही मतलब परम धाम के 25 पक्ष, क्या पहाड़ हो, क्या तिनका हो, क्या जर्रा हो, क्या तिनका हो, कण हो, कुछ भी हो, बड़े से बड़ा पहाड़ और छोटे से छोटा तिनका, सब कुछ राज्य का आकार है, राज्य का रूप है, नूरी रूप है और राज्य का स्वरूप है। ऐसी अर्श की पातशाही कहलाती है। और वाहिदत का इश्क यानी जितने आकार हैं वो सारे राज्य के नूरी तन हैं और एक अर्श की पातशाही और वाहिदत का इश्क। वाहिदत का इश्क के मतलब, वाहिदत माने एक दिली, एक दिली माने राज्य का दिल, और राज्य का दिल ही सब आकार में विराजमान है, सब रूप के अंदर विराजमान है, और उन्हीं के अंदर इश्क जो राज्य के दिल का है विराजमान है। तो परम धाम में सारे आकार भी राज्य के नूरी तन, और सबके अंदर वो जो चैतन्यता है वो राज्य का दिल है। और उस दिल में बात आई कि मैं इनको बताऊं, हम जब परम धाम में थे रहते हैं तो हमें नहीं पता कि सब कुछ राज्य है। अगर हमें पता होता कि मैं भी राज्य हूं तो क्या इश्क रब्द होता? आप सोचो, हम वाणी में इतनी बार बोलते हैं, सब सुंदर साथ बोलते हैं, लेकिन आज इस बात को ध्यान में ले लो और दिल करे तो दो बजे से तीन बजे तक जो क्लास होगा आके बैठ जाना, उसकी एक एक लहर राज्य पिलाएंगे तो पी लेना। मैं यहां माइक पे बोल रहा हूं और मान लीजिए पूरे सुकलाई में ऐसा स्पीकर लगे हों और मैं यहां से बोलूं मैं बड़ा हूं, तो क्या सुनाई देगा? हर स्पीकर में क्या सुनाई देगा? मैं बड़ा हूं। अब कुछ लोग उस स्पीकर को ही मत्था टेकने लगेंगे कि ये स्पीकर कह रहा है मैं बड़ा हूं, लेकिन बोलने वाला तो यहां है। तो राज्य का इश्क तो बड़ा है ही, इश्क बड़ा रे सबन में, इश्क से बड़ा तो कुछ है ही नहीं, क्योंकि वही राज्य का स्वरूप है, वही राज्य का दिल है, वही राज्य का रूप है। तो राज्य के दिल में वो बात गूंजी कि मेरा इश्क बड़ा है, तो रूहें स्पीकर्स हैं, तो उनके दिल से भी निकली मेरा इश्क बड़ा है। अ-, असल में कहा किसने? राज्य ने, मेरा इश्क बड़ा है, तो सब रूहों के मुंह से निकला मेरा इश्क बड़ा है। तो रब्त तो हुआ कहां?
लेकिन क्योंकि रूहों को अर्श की पातशाही और वाहिदत का इश्क का पता ही नहीं, तो हम कह बैठे मेरा इश्क बड़ा, मेरा इश्क बड़ा। उन्होंने कहा मेरा इश्क बड़ा, श्यामा जी भी बोल पड़ी मेरा इश्क बड़ा। और उसने एक प्रेममयी वार्ता संवाद, जिसको रब्द कहते हैं, उसका रूप धारण कर लिया। कहने वाले राज्य, सुनने वाले राज्य, हुक्म देने वाले राज्य, दिल में आने वाले राज्य, हर चीज राज्य। तो उनके दिल में आया कि इनको बताऊं कि इश्क मेरा है और ये भी मेरे ही तन है। रूहों तुम मेरे नूर तन हो। खिलवत में पढ़िए, साफ लिखा है, रूहों तुम मेरे नूर तन हो। और सिंगार में लिखा, रूहों तुम मेरे तन हो, तुम सो इश्क जो मेरे दिल। एक क्यों कर पाओ बका मिने, जो सहूर करो सब मिल। परम धाम में कितना भी सहूर कर लो, पता नहीं लगता कि ये इश्क किसका है। तो राज्य ने आज इस ब्रह्मांड में जो सहूर का ब्रह्मांड है, सहूर जानते हैं किसे कहते हैं? बोलो। ये सुंदर साथ मेरा कुछ बोल नहीं रहा, मुझको लगता गुस्सा है। बोलो, सहूर किसे कहते हैं? आत्म मंथन। और कोई बोलेगा? नहीं बोलेगा। देखो ऐसे हैं मेरे प्यारे सुंदर साथ। चलो अभी उठूंगा ना, एक एक करके सबके चरण छूंगा, क्योंकि आप बोल नहीं रहे हो। क्या हो गया है? खैर चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो राज्य ने अपने दिल में जो ये हुक्म लिया, जो दिल में इच्छा ली, जब प्रकट होता है या कहीं पहुंचता है तो वो हुक्म कहलाता है। तो जितनी ब्रह्म सृष्टियां वहां विराजमान हैं, सबके दिल में उपजा दिया कि मैं अक्षर ब्रह्म का खेल देखूं। आपने प्रकट वाणी तो पढ़ी होगी प्रकाश हिंदुस्तानी में, उसमें ये लिखा है, राज्य ने ही बताया है कि अक्षर के दिल में आया कि मैं रूहों की लीला देखूं, रूहों की प्रेम लीला।
अक्षरातीत के मोहल में प्रेम इसक बरतत, सो सुध अक्षर को नहीं किन विध केली करत। हम कैसी क्रीड़ा वहां करते हैं उन्हें नहीं पता थी। और रूहों के दिल में ये इच्छा उत्पन्न कर दी कि मैं अक्षर ब्रह्म के द्वारा निर्मित खेल की लीला को देखूं। लेकिन वो असल कारण नहीं था, मूल कारण था एक अर्श की पातशाही और वाहिदत का इश्क, सो देख लावने रूहों को पहले दिल में लिया हक। और इस वो महाकारण था, और कारण ये बना कि अक्षर के दिल में डाला, उनके दिल में डाला। ब्रज लीला किसको दिखाई? ब्रज लीला किसके लिए किया? अक्षर के लिए। करेक्ट। क्योंकि कैसी क्रीड़ा वहां राजी करते हैं अपनी रूहों के साथ पता नहीं था, तो राजी ने कृष्ण जी का तन धरा, उसमें अक्षर ब्रह्म भी आए और बारह हजार गोपियां आई, चौबीस हजार ईश्वरीय सृष्टियां के रूप में भी गोपिकाएं आई, और उन्होंने जो वहां लीला की वो किसको दिखा रहे थे? अक्षर ब्रह्म को। रूहें तो परम धाम में हर घड़ी हर पल लीला में मगन रहती ही थी, उसमें लीला, उसको रूहों को क्या दिखाना, अक्षर ब्रह्म को दिखाना। लेकिन जो प्रेम लीला देखना चाहते थे वो दिखाया रास में। तो हम तो राज्य के साथ हर घड़ी हर पल इश्क की लीला में मगन रहते थे, हमें क्या दिखाना था? तो रास भी अक्षर ब्रह्म के लिए। लेकिन ये जागनी का ब्रह्मांड रूहों की खातिर है। हमें जानना है कि अर्श की पातशाही क्या है, वाहिदत का इश्क क्या है, और अर्श की पातशाही को ही कहते हैं हकीकत, जो दिखे, और वाहिदत का इश्क जो उनका दिल है वो कहलाता है मारिफत। तो मारिफत और हकीकत के भेद रूहों को बताने के वास्ते, इश्क रब्द की को जाहिर करने के वास्ते, रंग परवाली में हमारी लीला कैसी होती थी, उसके पीछे क्या भेद होते थे, ये बताने के वास्ते वो हमें यहां ले आए। तो कैसे किया?
अच्छा सुंदर साथ एक बात बताना, अब मेरे पास सिर्फ दस मिनट का समय है, उसके बाद विराम देना ही पड़ेगा। कहना तो बहुत कुछ चाहता हूं, आपके दिल में राज्य का दिल आ जाए यही चाहता हूं, लेकिन दस मिनट में तो जो होगा सो होगा। अगर ध्यान से सुनोगे तो इस दस मिनट में भी पा जाओगे। आप जब निद्रा अवस्था में होते हो तो आपका तन बिस्तर पे सो रहा होता है, फिर आप स्वप्न में चले जाते हो। स्वप्न आपका तन देख रहा होता है कि आपका दिल देख रहा होता है? अरे भाई ये तो यहां की बात है, इसमें तो बोलो। दिल देखता है, तन की आंखें नहीं देखती। उसी प्रकार से जब रूहें वहां बैठी हैं तो उनकी आंखें तो खुली हैं, दिखाई कुछ नहीं पड़ रहा है। चौपाई बोलो सुंदर साथ। बैठी अंग लगाए के ऐसी दई अंतराय, ना कछु नैनो देखत ना कछु आप ओल खाए। बैठी अंग लगाए के ऐसी दई उल्टाए, ना कछु दिल की कह सको ना पिया शब्द सुनाए। तो रूहों की आंखें ऐसे खुली पड़ी हैं, राज्य के चरणों में बैठी हैं, राज्य के नैनों से नैना मिला हुआ है, लेकिन राज्य नहीं दिख रहे। और नैनों के अंदर, नैनों की पुतलियों के अंदर राज्य का प्रतिबिंब पड़ रहा है, और वो प्रतिबिंब रूहों के दिल में पड़ रहा है, लेकिन रूहों को दिख नहीं रहा है। और जब ये दिल के नैन की नजर स्वप्न में जाती है तो वो दिल के नैन की नजर राज्य का हुक्म लेकर यहां पर इन तनों के अंदर आया तो वो प्रतिबिंबित स्वरूप होता है और उसी को आत्मा कहते हैं। समझ आई? परात्म तो राज्य के नूरी तन है, नूरी दिल रखते हैं, लेकिन यहां पे जो स्वप्न के अंदर पर आत्म के दिल के नैन, तन के नैन कुछ नहीं देख पा रहे, लेकिन दिल के बाहर के नैन नहीं, दिल के नैन की नजर कहां पड़ेगी? स्वप्न में। और स्वप्न में उसी का एक प्रतिबिंबित स्वरूप बन जाता है।
जैसे हम स्वप्न देखते हैं तो मेरा एक प्रतिबिंबित स्वरूप उसके अंदर आकर विराजमान हो जाता है और वो लीला करता है। उसी प्रकार से परात्म का प्रतिबिंबित तन इस तन के अंदर आके बैठ जाता है। और इसका असल कौन है? मूल तन। प्रतिबिंब के जो असल तीनों हक बैठे खेलावत, तहां क्यों न होए हक नजर जो खेल रूहों दिखावत। इसका भी खुलासा हो सकता है, लेकिन समय की मर्यादा तो रखनी है, इसलिए मैं उतना नहीं बोलूँगा। बस इतना ही कह रहा हूं, ये जो स्वरूप सुपन के ये आत्माएं, असल नजर उनके दिल के नैन की नजर बीच इन इन आत्माओं पर परात्म के दिल के नैन की नजर पड़ी है। वो देखें हमको ख्वाब में, वो असल हमारे तन। बस पांच मिनट और कहना तो बहुत कुछ है, लेकिन आज मैं आपको यही कह रहा हूं कि परात्म के दिल और आत्म के दिल में कोई अंतर? बोलो। तन का प्रतिबिंबित तन आत्म और उसका दिल इस दिल में, दिल मोमिन अरस्तन बीच में, उन दिल बीच ए दिल, कहने को ये दिल है, है अरसे दिल असल। तो जो उस दिल में हर घड़ी हर पल क्या रहता है? राजी श्यामा जी परमधाम बारह हजार ब्रह्म सृष्टियां, वहां की लीलाएं, वही इन आत्माओं के, हम आत्माओं के दिल में रहता है, क्योंकि जो उसके अंदर है <clears throat> वही इसके अंदर है। और ये जब हमें यहां पता चल जाए तो हमें क्या लगेगा कि यहां पर मुझे हर जगह परमधाम दिखेगा, हर जगह ब्रह्म सृष्टियां दिखेंगी, हर जगह राजी की लीला दिखेगी। परमधाम में इश्क की लीला, यहाँ हुक्म की लीला, लेकिन हुक्म भी यहाँ राजी का इश्क ही लेके आया है। तो यहाँ के जर्रे जर्रे में इश्क ही इश्क।
तो राज्य क्या फरमाते हैं इसी प्रकरण की आखिरी चौपाई, चौपाई नंबर सत्रह। इस प्रकरण के एक एक शब्द को अगर सुंदर साथ चाहे तो मेरे पास आज का दिन और कल का दिन। क्लास में इतनी ही संख्या में कम से कम आ जाओ, खाना खा के पेट पे हाथ फेरते हुए घूमो मत, यहाँ दो बजे आ जाओ। और इस प्रकरण की एक एक परत, जैसे प्याज के अंदर कई परत होते हैं, सारे खोलेंगे रांची और उसके अंदर जो बीज है वो आपको मिल जाएगा। तो ये चौपाई कहती है, श्री महामत कहें मेहर हक की, रूहों आवे एक नजर। जैसा परमधाम में रूहों को नजर आता है वैसे ही आत्मा को नजर आ जाए, वो एक अद्वैत स्वरूप, जैसे वहां वैसे यहां, तो तब ही रात को मेट के जाहिर करें फजर। तो यहां पे जो अज्ञान का एक अंधकार छाया हुआ है वो मिट जाएगा और फजर की बेला आ जाएगी। और क्या होगा? उठ के नहाइए जमुना जी में, कीजिए सकल सिंगार। ये जमुना जी क्या है? यहां पे अक्षरातीत के दिल से निकलता हुआ इल्म की वो फुहारे उसके अंदर छीलिए। ये जो सुख स्वरूप के आ, आसिक यही आराम, जो लो इश्क न आ वहीं तो लो इलम यही विश्राम। तो इसी चौपाई को दोहरा लो सुंदर साथ, मेरा समय आज यहीं पे विराम देना ही होगा। श्री महामत कहे मेहर हक की, रूहों आवे एक नजर, तो तब ही रात को मेट के जाहिर करें फजर, जाहिर करें फजर। बोलिए श्री Prannath प्यारे की जय, बोलिए श्री Satguru महाराज की जय, बोलिए श्री सर्व सुंदर साथ की जय।